Okay people, how are you all? केम छो, कसा काय, क्या हाल चाल है? सो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आप लोगों को सच्ची में मिस किया है ना, दो दिन लेक्चर नहीं हुए, मैंने सच्ची में आप लोग को मिस किया और बड़े दिनों बाद, दो दिन बाद सैटरडे संडे हम दो दिन बाद मिल रहे हैं। सो भैया चलो धमाल मचाते हैं। अच्छा आप लोग के लिए पता है एक सरप्राइज है, कल रात को एक अनाउंसमेंट है और अनाउंसमेंट इतना खास है ना कि मतलब बस तुमको मजा आ जाएगा। कल रात को, हाँ जी कल रात को there is a announcement for you all and इतना दो अनाउंसमेंट है, एक भी नहीं, दो गिफ्ट है आप लोग के लिए कल। सो, एक भी नहीं, दो गिफ्ट है इस बारी, तो दो गिफ्ट है आप लोग के लिए प्यारे प्यारे, दो भी नहीं तीन गिफ्ट है, सॉरी तीन तीन तीन, मैं भूल गया, एक भूल गया, तीन गिफ्ट है आप लोगों के लिए जो आप लोग को मिलेंगे तीन। वो क्या सरप्राइज होंगे आप सोच के रखो। अ, अभी कह रहा है परसों से क्लास चालू होगी, क्लास तो चल ही रही है। So this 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 will be something extraordinary जो आज तक कभी नहीं हुआ CSEET की क्लासेस में, ऐसा कुछ होने वाला है। सो, मैं आपको देखो यू नो लीक कर रहा हूं बातें हमारी फैकल्टीज की। तो कल रात को एक ऐसा अनाउंसमेंट है जिसके लिए बस आप लोग तैयार हो जाओ। मतलब भाई साहब, मतलब भाई साहब आप ऐसा, ऐसी चीज है जो आज तक CSEET के इतिहास में नहीं हुई है, ऐसी चीज होने वाली है जो आज तक CSEET के इतिहास में नहीं हुआ है। तो अभी तो बता नहीं सकता मैं, तो देखते हैं। चलिए ओके, अभी के लिए गाइस अभी अपन लोग शुरू करते हैं लेक्चर। चलिए एवरीवन, how are you all, केम छो कसा है गाइस? मेरे मॉम डैड नहीं है, दैट्स व्हाई मैं रात को दस बजे लेक्चर नहीं ले पा रहा हूँ। मेरे मॉम डैड नहीं है एंड uh, बाहर गए हुए हैं, सो वो आएंगे सैटरडे को, तो ये वीक तक मुझे यही टाइम रखना पड़ेगा बिकॉज और कोई टाइम नहीं मिल रहा है, बिकॉज रात में मेरे को खाना खाने मामा के यहाँ जाना पड़ता है तो वो लेट हो जाता है, तो इसलिए रात का लेक्चर पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। इसलिए सिर्फ पांच दिन मेरे लिए मैनेज करो, सिर्फ पांच दिन। कोई कह रहा था अभी ये टाइम नहीं जमेगा, सिर्फ पांच दिन मेरे लिए मैनेज करो, बाकी आपसे मैं ज्यादा डिमांड नहीं करता। चलिए ओके जी, तो हमने लास्ट लेक्चर में स्टेट पूरा पढ़ लिया था। आइए जी स्टेट को अच्छे से रिवाइज करते हैं, एकदम जबरदस्त तरीके से रिवाइज करते हैं, आ जाओ, ठीक है। चलिए ओके आ जाइए भाई। भक्ति कह रही है हमारे आओ खाना खाने, ठीक है भक्ति जी पहुंच रहा हूं मैं, ठीक है। छप्पन भोग तैयार रखना, ठीक है, छप्पन भोग तैयार रखना, पहुंच रहा हूं मैं। ओके चलिए जी, ओके यस, कल सरप्राइज है, कल बेहतरीन सरप्राइज है, आपको पता चल जाएगा, डोंट वरी फॉर दैट, आपको पता चल जाएगा क्या सरप्राइज है। भाई माहौल सरप्राइज है, ऐसा सरप्राइज है जो CSEET के इतिहास में आज तक ना कभी हुआ है, ना यूनिक एकेडमी के अलावा कोई कर सकता है। तो ऐसा, ऐसी चीज है भाई, अब मैं ज्यादा ना बताता नहीं हूं, मैं एक्साइटेड हो जाता हूं उस चीज को सोचता हूं, तो बस देखो अभी आप। चलिए ओके, चलिए जी शुरू करते हैं, आ जाइए भाई।
Moving on everyone, let's go. तो चलिए, हमने क्या लास्ट लेक्चर में आर्टिकल 12 पढ़ा था, क्या था आर्टिकल 12 जल्दी से बता दो। Unless the context otherwise required, जब तक कुछ और रिक्वायर्ड ना हो। स्टेट में कौन कौन आता था? Government and parliament of India, government and legislature of each state, all local and other authority और other authority within the territory of India और under the control of government of India. तो स्टेट में कौन कौन आते थे? गवर्नमेंट और, अ, अ, पार्लियामेंट आती थी, government legislature of each state आते थे, सारी लोकल अथॉरिटी, सारी अदर अथॉरिटी जो इंडिया की टेरिटरी में है या गवर्नमेंट के कंट्रोल में, ये सब लोग कहाँ पे आते थे भाई साहब? स्टेट में आते थे। करेक्ट है? ये सबके सब किधर आते थे लाला? स्टेट में आते थे। एकदम इजी था। अच्छा, फिर हमने देखा था अजय हासिया वर्सेस खालिद मुजीब का केस लॉ, जिसमें हमने देखा था कि कौन कौन सी कॉर्पोरेशन, कौन कौन से ट्रस्ट, कौन कौन सी बॉडी और स्टेट में आती है, स्टेट की एजेंसी कहलाती है, स्टेट की इंस्ट्रूमेंट इंस्ट्रूमेंटलिटी कहलाती है। अगर एंटायर शेयर कैपिटल गवर्नमेंट का है, एंटायर शेयर कैपिटल गवर्नमेंट का है ना अगर, तो वो चीज स्टेट है। अगर सरकार इतना फाइनेंशियल असिस्टेंस देती है कि उनका पूरा खर्चा निकल जाता है तो वो भी स्टेट है। किसी कॉर्पोरेशन की मोनोपोली है, किसी कॉर्पोरेशन की मोनोपोली है और, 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 और किसी कॉर्पोरेशन की मोनोपोली और गवर्नमेंट उसको प्रोटेक्ट करती है तो वो भी स्टेट है। हाँ जी बोलो।
पच्चीस तारीख का स्लॉट खुला है तो वैक्सीन लगवाना है क्या?
आ, हाँ कितने बजेगा?
परसों। जब भी बोल ग्यारह बजे सुबह जाना पड़ेगा।
ठीक है लगवा देना, बुक करा देना मेरा स्लॉट,
ग्यारह कर दो ना परसों।
कर दे परसों ना, कर दे कर दे, ठीक है।
ठीक।
चलिए, बहना का फोन था मेरी। चलिए भाई अभी ध्यान देंगे एवरीवन। सो यस नाउ ध्यान देंगे, अगर एंटायर शेयर कैपिटल गवर्नमेंट का है, एंटायर शेयर कैपिटल गवर्नमेंट का है, एंटायर शेयर कैपिटल अगर गवर्नमेंट का है दोस्तों, ठीक है, याद रखना, एंटायर शेयर कैपिटल अगर गवर्नमेंट का है तो भैया वो स्टेट है। सरकार इतना पैसा देती है कि पूरा खर्चा निकल जाता है, वो स्टेट है। स-, किसी कॉर्पोरेशन की मोनोपोली और गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करती है तो वो स्टेट है। गवर्नमेंट का डीप एंड परवेसिव कंट्रोल है किसी बॉडी में तो वो भी स्टेट है। और कोई बॉडी पब्लिक इंपॉर्टेंस के काम करती है और गवर्नमेंट फंक्शन से रिलेटेड है, कोई बॉडी पब्लिक इंपॉर्टेंस के काम करती है और गवर्नमेंट फंक्शन से रिलेटेड है तो भी वो स्टेट है। तो ये हमने देख चुके थे क्या? कितने लोगों को याद है ये भाई साहब? कितने लोगों को याद है आप में से? सर स्क्रीन क्लियर नहीं है, स्क्रीन क्लियर नहीं है क्या? स्क्रीन क्लियर कर देते हैं। चलिए मेरे को तो कितने लोगों को याद है? याद है? चलो बहुत बढ़िया, ओके बॉस, वंडरफुल। तो कौन कौन स्टेट में आता था? एंटायर शेयर कैपिटल गवर्नमेंट का था वो स्टेट है। सरकार इतना पैसा देती है कि उनके पूरे खर्चे निकल जाते हैं। किसी बॉडी की मोनोपोली है, गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करती है, द-, सरकार का डीप एंड परवेसिव कंट्रोल है, कोई बॉडी पब्लिक इंपॉर्टेंस के काम करती है, गवर्नमेंट फंक्शन से रिलेटेड है, या तो कोई डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन में बदल गया। तो ये सब किसमें आते थे दोस्तों? स्टेट में आते थे। इसी के साथ स्टेट कंप्लीट हो जाता है। Now we have to move forward. तो स्टेट का टॉपिक यहाँ पे समाप्त हो जाता है। मुझे लगता है अब आगे बढ़ना चाहिए। चलो जी आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। वंडरफुल, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं आर्टिकल 13। अब आते हैं आर्टिकल 13। आर्टिकल 13 पे आते हैं। चलो आर्टिकल 13 तुम्हारे को समझाता हूँ, मस्त तरीके से समझाता हूँ।
तुम्हें पता है जब मेरी जिंदगी में गर्लफ्रेंड नहीं थी, अभी भी नहीं है वैसे, बट समझ लो ऐसा मान लो कि चलो है अभी, तो क्या था मेरी जिंदगी में पता है? मैं पार्टी करता था, दोस्तों के साथ घूमता था, दोस्तों के साथ घूमता था, खुश था, खुश था, हंसता था, हंसता था, मजे करता था, मजे करता था, ऐश करता था, मौज करता था। जब ये कब की बात है? जब गर्लफ्रेंड नहीं थी। जब गर्लफ्रेंड नहीं थी, पार्टी करता था, दोस्तों के साथ घूमता था, खुश था, हंसता था, मजे करता था, ऐश करता था, मौज करता था। लेकिन एक दिन एक गर्लफ्रेंड नाम की बीमारी मेरी जिंदगी में आई। एक दिन एक गर्लफ्रेंड नाम की बीमारी मेरी जिंदगी में आई। गर्लफ्रेंड ने बोली आज के बाद तुम पार्टी सिर्फ मेरे साथ करोगे, आज के बाद तुम अपने दोस्तों के साथ घूमने नहीं जाओगे, सिर्फ मेरे साथ घूमने जाओगे। तुम्हें खुश रहना है तो सिर्फ मेरे साथ रहोगे, किसी और के साथ खुश नहीं रहोगे। हंसना है सिर्फ मेरे साथ हंसोगे, किसी और के साथ नहीं हंसोगे। मजे करना है सिर्फ मेरे साथ करोगे, किसी और के साथ नहीं करोगे। ऐश करना है किसी और के साथ नहीं करोगे, सिर्फ मेरे साथ करोगे। और मौज करना है तो भी सिर्फ मेरे साथ करोगे, किसी और के साथ नहीं करोगे। बोल रहे हैं
आ, ये बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन नहीं हो पाए।
बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं। क्यों नहीं हो पा रहे हैं? मला माहिती नहीं रे भाऊ, मेरे को कैसे मालूम रे क्यों ज्वाइन नहीं हो पा रहे? इधर से क्या मैं जूम का ओनर हूं क्या? हाँ,
तो मैं चेक करता किशोर से, किशोर से चेक कर।
तू तो ऐसे ऐसे पूछता है मेरे से जैसे मैंने टेक्नोलॉजी में पीएचडी करके रखी है। हैं? चलिए ओके ओके, चलिए भाई ओके, ध्यान देना। ओके नाउ ध्यान देंगे एवरीवन, नाउ ध्यान देंगे, अभी सब लोग ध्यान से सुनना। तो मेरी जिंदगी में जब गर्लफ्रेंड नहीं थी क्या था, पार्टी करता था, दोस्तों के साथ घूमता था, खुश था, हंसता था, मजे करता था, ऐश करता था, मौज करता था। एक दिन गर्लफ्रेंड नाम की बला आ गई मेरी जिंदगी में, कहती है पार्टी करोगे तो मेरे साथ, दोस्त घूमने दोस्तों के साथ नहीं जाना, जाओगे तो सिर्फ मेरे साथ, खुश रहना है सिर्फ मेरे साथ रहोगे, हंसना है सिर्फ मेरे साथ हंसो, मजे करना है सिर्फ मेरे साथ करो, ऐश करना है मेरे साथ करो, मौज करना है मेरे साथ करो। जीवन उजाड़ के रख दिया भाई मेरा, जीवन उजाड़ के रख दिया। अब गर्लफ्रेंड आने के बाद भी, गर्लफ्रेंड आने के बाद भी मैं ये सब नहीं कर सकता। अगर मैं ऐसा कुछ करना भी चाहूं तो मेरे को मना कर देती है वो, करने नहीं देती भाई कुछ, करने नहीं देती भाई कुछ, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, मतलब कुछ नहीं है। उससे जो भी मांगो कहती है नहीं दूंगी। मेरा मतलब, मेरा मतलब है कि जैसे मैं परमिशन मांगता हूं ना कि मेरे को दोस्तों के साथ घूमने जाने दो, कहती है नहीं दूंगी परमिशन। ठीक है, मैं जो कहता हूं, जो कहता हूं कहती है बस नहीं, नहीं दूंगी कहती है, मतलब परमिशन नहीं दूंगी कहती है, समझ रहे हो? तो अभी ध्यान से सुनना। तो कहने का मतलब यह है कि गर्लफ्रेंड आने के बाद, गर्लफ्रेंड आने के बाद मैं जो जितने पहले मजे कर पाता था नहीं कर सकता। गर्लफ्रेंड आने के बाद मैं कुछ नए नई जगह जाना चाहता हूं, कुछ करना चाहता हूं, नहीं कर सकता। अब ध्यान से सुनना, संविधान से, संविधान से इसको कोरिलेट करेंगे। गर्लफ्रेंड यानी कि फंडामेंटल राइट्स। अब फंडामेंटल राइट्स कब आए थे? जब Constitution आया। फंडामेंटल राइट्स बहुत सारे हैं, right to right to freedom, right to equality, right to freedom of religion, culture and education right, पढ़ेंगे अपन डिटेल में। मेरे को बताओ संविधान कौन सी तारीख से एप्लीकेबल हुआ था? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, कौन सी तारीख को संविधान एप्लीकेबल हुआ था? टेल मी, कौन सी तारीख को संविधान एप्लीकेबल हुआ था? तो आंसर इज 26 जनवरी 1950 को संविधान हमारा एप्लीकेबल हुआ था, बराबर है क्या? ये तारीख से संविधान एप्लीकेबल हुआ था, जिसको हम कहते हैं रिपब्लिक डे एवरीवन। बहुत बढ़िया। अच्छा, क्या कौन ये तारीख के पहले भी कुछ लॉस थे? क्या लगता है, क्या लगता है आपको, क्या लगता है, क्या Constitution के पहले भी कुछ लॉ होंगे, कानून होंगे, नियम होंगे? क्या लगता है आपको, होंगे कि नहीं होंगे? What do you think? तो आंसर इज ऑब्वियसली थे। उन सबको कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। क्या कहते हैं उन्हें? कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। क्या कहते हैं जल्दी बताइए? उन्हें कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ कहते हैं, बराबर है। अच्छा, Constitution आने के बाद भी कुछ लॉ बने होंगे क्या? क्या Constitution आने के बाद भी कुछ लॉ बने होंगे क्या? उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। बात समझ रहे हो? बात समझ रहे हो? Constitution के पहले जितने लॉ थे उसे कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, और Constitution के बाद जितने लॉ बने उन्हें कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। अब ध्यान से सुनना सारे, अब ध्यान से सुनना सारे, सब लोग अब ध्यान से सुनना मेरी बात को, ठीक है? आप सब लोग मेरी बात को एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है भाई? अभी हम लोग ध्यान से सुनना। संविधान के पहले जितने लॉ थे उसे कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, और संविधान के बाद जितने लॉ है उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। अब ध्यान से सुनना, चाहे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो, चाहे पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो, चाहे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो, चाहे पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो, अगर वो फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट है, अगर वो फंडामेंटल राइट से क्या है बोलो, inconsistent. What do you mean by inconsistent? Fundamental right को वायलेट करते हैं, तोड़ते हैं, चाहे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो चाहे पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हो, अगर वो फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट है तो वो वॉइड होंगे। तो वो क्या होंगे जल्दी से बताओ? वॉइड होंगे, वॉइड। सब लोग बात को ध्यान से समझो। संविधान आने के पहले जितने कानून थे उन्हें कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। संविधान आने के बाद जितने लॉ बने उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। और जितने भी प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हैं या पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हैं, अगर वो फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट है, मतलब फंडामेंटल राइट को तोड़ते हैं, तो वो सारे के सारे वॉइड होंगे। मतलब गर्लफ्रेंड आने के बाद मेरी जो पहले की जिंदगी थी जीने वाली या बाद की जिंदगी थी जो मैं जी सकता था, सब कैंसिल, जो गर्लफ्रेंड बोले वही होगा। वैसे ही है कि संविधान के फं-, संविधान आने के बाद फंडामेंटल राइट आ गए, तो फंडामेंटल राइट आने के बाद कोई भी ऐसा कानून नहीं हो सकता जो संविधान के पहले बना हो चाहे संविधान के बाद आया हो, जो फंडामेंटल राइट को तोड़े। अगर कोई ऐसा कानून फंडामेंटल राइट को तोड़ता है तो वो वॉइड होगा। जैसे कि एक उदाहरण के तौर पे बताता हूं, मान लीजिए कोई लॉ बना जिसमें सरकार ने बोली सिर्फ दो घंटा सोना अलाउड है, दो घंटे से ज्यादा नहीं सो सकते, ये लॉ वैलिड रहेगा कि वॉइड? तो आंसर इज वॉइड। क्यों? क्योंकि भैया राइट टू फ्रीडम है, जितना सोना है सो, your right to life, जितना सोना है सो बेटा, जितना सोना सो। कई लोग ऐसे रहते हैं जिनको जितना सुला लो सो जाएँगे, जितना सुला लो। अपने अब्बड़ सर है ना, अब्बड़ सर, कहीं भी सो सकता है वो आदमी, कहीं भी, मार्क माय वर्ड्स, कहीं भी सो सकता है वो आदमी। उसको सोने के लिए थोड़ा सा टेका चाहिए, वो दीवार में ऐसा टेका मिल जाए, किसी का कंधा मिल जाए, चेयर मिल जाए, बेंच मिल जाए, गद्दा मिल गया तो वाह वाह भाई वाह भाई वाह, बस जरूरत नहीं है गद्दे की, गाड़ी मिल जाए, वो बंदा बाइक में बैठ के ऐसा सामने ऐसा करके सो सकता है। तुम विश्वास नहीं करोगे, हम सेमिनार में जाते थे ना, जैसे मान लो साढ़े नौ का सेमिनार है, या बरसन नौ बज के रेडी हो गए, नौ बजे रेडी हो गए, बोले आधे घंटे क्या करूँ, सो जाता हूँ थोड़ा। तो कहाँ सो जाते थे? जहाँ सेमिनार लेना वहीं चेयर पे बैठे बैठे। कई बार चेयर वेयर नहीं है तो दीवार में खड़, वो आदमी कहीं सो सकता है। अच्छा ऐसा नहीं कितने बजे भी सो सकता है, कितने बजे, कितना आप बोलो जब नींद ना आ रही हो इंसान को तब भी सो सकता है वो आदमी। तो ऐसे कई लोग रहते हैं, बट ये, ये राइट है, संविधान आपको हक देता है, आपको जो जा-, आपके, आपके पास बहुत सारे अधिकार हैं, संविधान आपको बहुत सारे अधिकार देता है, ठीक है। संविधान जो है ना भैया, आपको बहुत सारे अधिकार देता है। एकता कहती है मैं अब्बर सर जैसी हूँ, बहुत बढ़िया Ekta ji, proud of you Ekta ji, proud of you Ekta ji, ऐसी ज बनो, मस्त कहीं पे भी सोने का है ना। चलिए ओके, तो ध्यान देना एवरीवन। सो ये है आर्टिकल थर्टीन। आर्टिकल थर्टीन कहता है कि Constitution आने के पहले जितने प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ थे या Constitution आने के बाद जितने पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ थे, अगर ये फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट होंगे तो ये वॉइड होंगे सारे के सारे। एक और एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो सरकार ने कोई लॉ बनाई, मान लो सरकार ने कोई लॉ बनाई और सरकार ने बोली कि किसी लड़की से बात नहीं कर सकता कोई लड़का जब तक उसकी शादी ना हो जाए, कोई लड़का किसी लड़की से बात नहीं कर सकता जब तक उसकी शादी ना हो जाए, ये वॉइड है। अरे राइट टू फ्रीडम में बात करने में क्या मैं अपनी बहन से बात ना करूँ, अपनी दोस्त से बात ना करूँ, हद है मतलब। तो भैया ऐसा कोई लॉ चाहे पहले का हो संविधान के, चाहे संविधान के बाद आया हो, कोई भी कानून अगर आपके फंडामेंटल राइट को तोड़ेगा, फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट होगा, वो वॉइड होगा। वॉइड मतलब वो भैया उसका कोई यही वैलिड ही नहीं होगा, वो मतलब कि उसका कोई अर्थ ही नहीं होगा, करेक्ट है, उसका कोई अर्थ ही नहीं होने वाला है, ठीक है। अभ्यंकर कह रहा है सर आपकी सैलरी कितनी है, क्या लगता है, क्या लगता है कितनी होगी, क्या लगता है भाई आपको, क्या लगता है कितनी होगी सैलरी मेरी? क्यों जी?
पाँच लाख, दस लाख, अस्सी हजार, पचास हजार, ये चीरे तुमने अस्सी हजार पचास हजार बोल के तो बेइज्जती कर दिया मेरी। जो एक लाख पर महीना बोल रहे तुम भी बेइज्जती कर रहे। cs बनने के बाद तुमको क्या लगता है क्या एक दो लाख महीने में काम करता क्या कोई? पागल हो गए हो क्या? पागल हो गए हो? पाँच लाख अपमान कर रहे हो तुम मेरा, अपमान कर रहे हो, सीरियसली अपमान कर रहे हो। पाँच लाख, दो लाख, तीन लाख बोल के cs कर रहे हो यार तुम लोग। बेटा पूरे पूरे बीस हजार रुपए कमाता हूँ मैं, पूरे पूरे महीने के बीस हजार। तुम्हें मजाक लगता है? पूरे बीस हजार कमाता हूँ, इतनी बड़ी रकम है भाई, डर लगता है चोर आ गया तो कहाँ रख-, भैया कहाँ जाऊँगा मैं? पूरे पूरे बीस हजार कमाता हूँ। तुम लोग यार कुछ भी बात करते हो, एक लाख दो लाख कहते हो, पागल हो गए हो। <laughs> चलिए भाई <laughs> ओके, सो ये, ये <laughs> सच नहीं है बट ठीक है, जितनी भी है बहुत अच्छी है। चलो जितना तुम कह रहे हो उससे तो ज्यादा ही है, पर चलो अभी ध्यान देना। तो यस, संविधान जो है भैया ध्यान देना, संविधान जो है याद रखना एवरीवन। तो संविधान जो है याद रखेंगे एवरीवन कि उसके आने के पहले जितने लॉ थे उसे कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, संविधान आने के बाद जितने लॉ आए उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। चाहे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ चाहे पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, अगर वो फंडामेंटल राइट से इनकंसिस्टेंट है तो वो वॉइड होगा। मेरे को तो ये बात सभी के दिमाग में गई कि नहीं गई? आर्टिकल तेरह दिमाग में गया कि नहीं गया? और ये जो व्हाट्सएप चैट की लिंक भेज रहे हैं यहाँ पे, बेटा तुम्हारी शादी नहीं होगी, देख लेना, पढ़ाए रहा हूँ मैं इधर, और ये देखो पोपटलाल बन के रह जाओगे जीवन भर। चलिए ओके, तो यस यहाँ तक की बातें मेरे को बताओ समझ में आई कि नहीं आई? आर्टिकल तेरह कंठस्थ तरीके से समझ में आया कि नहीं आया ये बताओ, जल्दी से बताओ, कंठस्थ तरीके से आया ना? सभी को आया? बहुत बढ़िया, क्या बात है। और जितने लोग कैमरा ऑन करके पढ़ाई करते हैं ना, मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं वो लोग। बहुत बढ़िया बेटा, आप कैमरा ऑन करके पढ़ाया करो, सर को ऐसा लगे तो सही कम से कम क्लास में कोई है, नहीं तो ये तो बस क्या करते हैं कैमरा बंद करके पता नहीं। तुम्हें पता है एग्जीक्यूटिव का लेक्चर होता है सुबह सात बजे, एग्जीक्यूटिव का लेक्चर होता है सुबह सात बजे, तो सात बजे सुबह लेक्चर होता है। अब किसी स्टूडेंट को पता नहीं होगा उसका कैमरा ऑन है, और सुबह सात बजे कहाँ जाता है इंसान उठते बराबर कि <laughs> लड़का था कोई, कहाँ जाता है सुबह? <laughs> मैं बताऊँ सुबह उठते बराबर इंसान कहाँ जाता है, पता है ना तुम सबको पता है। तो उसका कैमरा ऑन था सर, एक दिन जूम वूम पे लेक्चर ले रहे थे, ओ हो हो, ओ हो हो भाई साहब, जो दर्शन, दर्शन कराए उसने सौमिल सर को सुबह सुबह <laughs> सौमिल सर को सुबह सुबह जो उसने दर्शन कराए हैं <laughs> अपने बाथरूम के, ओ भाई साहब। चलिए ओके, अभी ध्यान देना सारे।
अभी ध्यान देना, तो इसलिए ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है भाई, कहीं पे भी कैमरा ऑन कर लेते हो, है, ऐसा भी नहीं चलता। चलिए ओके जी, पता चले कोई ओयो में कैमरा ऑन कर दे, लाइव पिक्चर देख ले बच्चे पूरी, बोले सर लेक्चर बाद में होता रहेगा, अब ये मूवी का एंजॉय करने दो हमारे को। चलिए ओके, सो यस नाउ ध्यान देंगे तो ये बहुत ही सिंपल है, बड़ा आसान है, you have to take care of it, right. ये आर्टिकल 13 था, क्या था ये भाई साहब? आर्टिकल 13 था कि चाहे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ चाहे post constitutional law fundamental right से इनकंसिस्टेंट है तो वॉइड होगा। एक बार किताब से देख लेते हैं, आ जाओ मजा आएगा। चलिए क्या कहता है आर्टिकल 13? आर्टिकल 13 कहता है, आर्टिकल 13 सब आर्टिकल 1 कहता है कि all law which were in force before the commencement of constitution, मतलब Constitution के पहले जितने लॉ थे, जितने लॉ थे उसे कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, ठीक है, उसे कहते हैं प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, ठीक है। कहता है pre constitutional law are void, सारे के सारे प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ वॉइड होंगे to the extent they are inconsistent with fundamental right. अगर संविधान के पहले कोई कानून आया था वो फंडामेंटल राइट को तोड़ता है तो वो वॉइड होगा, ये 13(1 कहता है। 13(2 कहता है पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के बारे में कि सारे के सारे पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ वॉइड होंगे अगर वो फंडामेंटल राइट को तोड़ते हैं, ठीक है। ये कहता है law made after the commencement of constitution, संविधान के बाद जितने लॉ बने उसे कहते हैं पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, वो भी वॉइड होंगे अगर वो, वो भी वॉइड होंगे अगर वो फंडामेंटल राइट को वॉयलेट करते हैं, ठीक है, फंडामेंटल राइट को वॉयलेट करते हैं। अब आर्टिकल 13 में ना there are some doctrines, doctrine of severability, doctrine of eclipse, doctrine of waiver, लेकिन आपको मॉड्यूल में नहीं दिया गया है, लेकिन मैं उसको पढ़ाऊँगा अभी नहीं, बाद में, अभी नहीं, अभी हम सीधा आर्टिकल में जाएँगे। आ जाओ जी, अब हम सीधा आर्टिकल करने वाले हैं, अच्छे खासे अच्छे अच्छे वाले, अच्छे अच्छे वाले। आ जाओ जी, शुरू करते हैं। अब हम सीधा फंडामेंटल राइट्स शुरू करने वाले हैं, ठीक है। आ जाओ सभी लोग, आ जाओ, ये प्यार से आ जाइए, एकदम मोहब्बत से आ जाओ। आर्टिकल 14 सबसे पहले शुरू करेंगे, आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 आ जाओ सभी लोग आ जाएँगे अच्छे से प्यार से मोहब्बत से। शुरू करें, चलो आ जाओ शुरू करते हैं सीधा fundamental rights. Come on everyone. आवाज नहीं आ रही, कृष्णा कहता है भैया कान में तेल डाल लो थोड़ा सा, हो सकता है आ जाए उसके बाद में, या स्पीकर खराब हो गया तो वो ठीक करा लो। खुशी कहती है 1 से 11 कहाँ है? 1 से 11 बेटा आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है। <laughs> चलिए जी ओके, नाउ ध्यान देंगे आर्टिकल 14, एवरीवन आर्टिकल 14 शुरू कर रहे हैं। 14, आर्टिकल 14 आ जाओ जी, ध्यान देंगे। क्या कहता है? कहता है स्टेट शैल नॉट डिनाई, मतलब स्टेट मना नहीं करेगी, स्टेट शैल नॉट डिनाई मतलब स्टेट मना नहीं करेगी टू एनी पर्सन, किसी भी, किसी भी पर्सन को स्टेट मना नहीं करेगी किसी भी पर्सन को इक्वालिटी बिफोर लॉ, इक्वालिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ और equal protection of law within the territory of India. ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं समझाता हूं, ध्यान देना। कहता है state shall not deny to any person, सरकार स्टेट मना नहीं करेगी किसी पर्सन को इक्वालिटी बिफोर लॉ और equal protection of law within the territory of India. कहने का मतलब भारत की टेरिटरी में, भारत की जमीन में किसी भी पर्सन के साथ सरकार मना नहीं करेगी, सरकार किसी भी व्यक्ति को मना नहीं करेगी। दो चीज, दो चीज मना नहीं करेगी, एक तो इक्वालिटी बिफोर लॉ और एक इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। अब ये है क्या इक्वालिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ क्या है, आइए देखते हैं। सबसे पहले जानते हैं what do you meaning, what is the meaning of equality before law. Equality before law हमने इंग्लिश कॉमन लॉ से लिया था, यानी कि ब्रिटिशर्स से लिया था, ब्रिटिशर्स यूके से लिया था। इसमें हमने कहा absence of any special privilege in favour of any individual. हमने कहा कोई भी इंसान को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे। हमने कहा किसी भी इंसान को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, चाहे अमिताभ बच्चन हो, चाहे शाहरुख खान हो, चाहे सलमान खान हो, चाहे फिर वो शाहिद कपूर हो, चाहे वरुण धवन हो, चाहे सिद्धार्थ मल्होत्रा हो, चाहे शुभम मोदी हो, किसी, किसी को भी स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलेगा। ठीक है, संजय दत्त भी जेल जाता है हमारे देश में। तुम बोलोगे सर सलमान खान तो नहीं गया, अब उस पर केस चल रहा है अभी तक। ठीक है, पैसा फेंक तमाशा देख, ऐसी वाली बात है, बट ठीक है, क्या ही बोले, बट ठीक है ना, किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलेगा। संजय दत्त गया था, पता है आपको, जेल। आसाराम बापू यू नो जेल में, बाबा राम रहीम जेल में है ना। अभी ये क्या नाम है इसका, शिल्पा शेट्टी का पति राज कुंद्रा, हाँ मौज कर दी बेटे ने, मौज कर दी बेटे ने, जेल में वो भी अपना है ना, जेल में है ना राज कुंद्रा भी। राज कुंद्रा की कहते हैं लोग एक बात अच्छी लगी, उसने नेपोटिज्म नहीं किया, जितनी भी मूवी बनाया उसमें अपनी वाइफ को, साली को नहीं रखा, नहीं भाई नेपोटिज्म नहीं किया, दूसरे लोगों को चांस दिया, ऐसा नहीं कि भाई नेपोटिज्म नहीं किया उसने। चलिए ओके, नाउ, नाउ ध्यान देंगे एवरीवन, नाउ ध्यान देंगे सभी लोग। अच्छा राज कुंद्रा निकल गया क्या जेल से? अच्छा चलिए जी, सो नाउ ध्यान देंगे एवरीवन। सो आर्टिकल 14 का इक्वालिटी बिफोर लॉ मतलब होता है कि किसी को भी स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे। भैंस की आंख, चाहे फिर वो एक गांव वाला हो, चाहे शहर वाला हो, चाहे मुकेश अंबानी हो, चाहे प्रधानमंत्री म-, नरेंद्र मोदी हो, सबको मिलेगा इक्वल स्टेटस। किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, चाहे आपका कोई भी रैंक हो, चाहे आपका कोई भी पोजीशन हो, आप लॉ के नजरों में बराबर हो, बराबर। ऐसा संविधान का आर्टिकल 14 कहता है। आर्टिकल 14 कहता है लॉ की नजरों में सब बराबर है।
लॉ की नजरों में सब बराबर है, किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, किसी को भी स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, सब बराबर, एकदम बराबर रखेंगे। ये कहता है आर्टिकल 14 का इक्वालिटी बिफोर लॉ, ये हमने इंग्लिश कॉमन लॉ से लिया था। ये नेगेटिव वे में बात करता है, कहता है नहीं देंगे, मेरी गर्लफ्रेंड के समान है, कहते हैं नहीं देंगे, नहीं मतलब नहीं, नहीं देंगे। कहता है क्या नहीं देंगे? स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, चाहे आपका कोई भी रैंक हो, भैंस की जय हो, कोई भी रैंक हो, कहीं से भी आते हो, कोई भी पोजीशन हो, कोई भी आपका स्टेटस हो, नहीं देंगे आपको स्पेशल प्रिविलेज। ये आर्टिकल 14 का इक्वालिटी बिफोर लॉ कहता है। इक्वालिटी बिफोर लॉ कहता है नहीं देंगे किसी को भी स्पेशल प्रिविलेज। रितेश कहता है इग्नोर कर रहे हो सर, क्या करूँ बेटा, पढ़ाते समय करना पड़ता है ना बेबी, पढ़ाते समय अभी मैं तेरे से बात करूँ रितेश, रितेश क्या बात करें अपन, चल तू बोल तो अपन बात करते हैं रितेश, छोड़ लेक्चर, लेक्चर क्या होता रहेगा बता रितेश, कैसी तेरी वाली, बढ़िया चल रहा तेरे घर पे सब? बोलो रितेश भाई, पढ़ाई नहीं करनी है इनको, बस बातें करवा लो। अब्बर सर का लेक्चर 7 बजे। उशी कह रही है, उशी क्या नाम है आपका, वाह उशी, बट ऐसा होता नहीं है सर, बड़े वाल, बड़े स्टेटस लोगों को बहुत सारे स्पेशल ट्रीटमेंट मिलते हैं। ऐसा उशी जी, ऐसा कहना है मतलब आपका कि बड़े लोगों को स्पेशल ट्रीटमेंट मिलते हैं। बेटा कानून में स्पेशल ट्रीटमेंट की बात चल रही है, तेरे घर में नहीं या कहीं स्टेज पे नहीं। स्टेज पे चीफ गेस्ट बन के आते हैं कोई बड़े लोग तो उनको स्पेशल प्रिविलेज मिल रहा है, ऐसा नहीं हो गया। लॉ की नजरों में बात हो रही है कि वो मर्डर करेंगे तो वो भी जेल जाएँगे, ऐसी बात हो रही है कि लॉ की नजरों में किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं मिलेगा। ठीक है उशी जी, चलिए ओके आ जाओ। नेक्स्ट है, ये देखो मनीषा जी पूछ रही है डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स क्या है। बेटा जी doctrine of eclipse, doctrine of severability और डॉक्ट्रिन ऑफ वेवर, ये सब मैं बाद में पढ़ाऊँगा, अभी बोला ना थोड़ी देर पहले। चलिए अभी ध्यान देना। नेक्स्ट है equal protection of law. What is equal protection of law? ये कहता है इक्वल को इक्वल मानेंगे, कहता है इक्वल को इक्वल लॉ एप्लीकेबल होगा। सर ये नहीं समझा, इक्वल को इक्वल लॉ एप्लीकेबल होगा। मैं बताता हूं, जैसे बच्चों के लिए अलग लॉ, महिला के लिए अलग लॉ, मर्दों के लिए अलग लॉ, बुजुर्गों के लिए अलग लॉ। क्या ये डिस्क्रिमिनेशन है कि क्लासिफिकेशन है? जल्दी से बताओ। बच्चों के लिए अलग लॉ, मर्दों के लिए अलग लॉ, महिला के लिए अलग लॉ, बुजुर्गों के लिए अलग लॉ, ये डिस्क्रिमिनेशन है कि क्लासिफिकेशन है? What do you think? तो ये क्लासिफिकेशन है, this is known as classification और ये अलाउड है। ये कहता है इक्वल को इक्वल लॉ लगाएँगे। अरे बच्चों, महिला, मर्द और बुजुर्ग सबको एक जैसा लॉ लगा देंगे तो ये तो इक्वालिटी खत्म हो जाएगी। इक्वल को इक्वल लॉ लगेगा, सारे बच्चों को एक जैसा लॉ, सारी महिलाओं को एक जैसा लॉ, सारे मर्दों को एक जैसा लॉ, सारे बुजुर्गों को एक जैसा लॉ। बात समझ रहे हैं? जैसे कि, जैसे कि एक और एग्जांपल देता हूं आपको, बेस्ट एग्जांपल देता हूं इसका, बेस्ट, बेस्ट एग्जांपल। एक मर्द अगर किसी महिला को 15 सेकंड घूरे तो वो कानूनन अपराध है। अगर मर्द महिला को 15 सेकंड घूर ले तो वो अपराध है भैया, उसकी सजा है। लड़की घूर ले, लड़की घूर ले, कुछ नहीं हो सकता भाई, बंदा कुछ नहीं कर सकता। लड़की मान लो किसी बंदे को घूर रही है, कुछ नहीं कर सकता। अभी तुमने एक वीडियो देखा नीरज चोपड़ा का, जिसमें वो कौन तो आरजे थी, वो नीरज चोपड़ा के सामने क्या तो उसको हैरास कर रहे थे, बेचारे को परेशान कर रहे थे, देखा तुमने? अगर यही किसी लड़की के साथ होता केस हो जाता अभी तक, लेकिन लड़के के साथ हो रहा है तो कुछ नहीं होता। दिस इज, हम, ये क्लासिफिकेशन है। महिलाओं के लिए लॉ अलग है, मर्दों के लिए लॉ अलग है। महिलाओं के लिए लॉ अलग है और मर्दों के लिए लॉ अलग है। सीए के लिए लॉ अलग है, cs के लिए लॉ अलग है, शर्ट के लिए लॉ अलग है, पेंट के लिए लॉ अलग है, घड़ी के लिए लॉ अलग है, चश्मे के लिए लॉ अलग है, माइक के लिए लॉ अलग है, स्पीकर के लिए लॉ अलग है, ग्लास के लिए लॉ अलग है, बॉटल के लिए लॉ अलग है। ठीक है, बात समझ रहे हो आप लोग? फोन के लिए लॉ अलग है और आईपैड के लिए लॉ अलग है। बात समझ रहे हैं? आईपैड के लिए लॉ अलग है, फोन के लिए लॉ अलग है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब क्या है दोस्त, कि इसे कहते हैं क्लासिफिकेशन। क्या कहते हैं इसको? क्लासिफिकेशन। और ये अलाउड है, क्लासिफिकेशन अलाउड है हमारे देश में। क्लासिफिकेशन हमारे देश में अलाउड है, डिस्क्रिमिनेशन अलाउड नहीं है। आप एक ही क्लास को दो भाग में नहीं बांट सकते। अच्छा, आपने ऐसा सुना है क्या कि जिनकी 5 लाख तक इनकम है उनको टैक्स नहीं लगता, जिनकी 5 से 10 लाख तक इनकम है उनको 20% टैक्स लगता है, जिनकी 10 लाख के ऊपर इनकम है उनको 30% टैक्स लगता है, जिनकी 5 लाख तक इनकम है उनको कोई टैक्स नहीं है, जिनकी 5 से 10 लाख तक इनकम है उनको 20% टैक्स है, जिनकी थर्ट-, 10 लाख के ऊपर इनकम है उनको 30% टैक्स है। ये पढ़ा होगा आपने, सुना होगा कभी ना कभी। ये डिस्क्रिमिनेशन है कि क्लासिफिकेशन है? जल्दी बताओ, ये डिस्क्रिमिनेशन है कि क्लासिफिकेशन है? ये भी तो this is also a classification. ये भी क्या है? क्लासिफिकेशन है, ये भी क्लासिफिकेशन है। तो कहने का मतलब क्या होता है दोस्तों, इसे कहते हैं इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। हमने कहा हम इक्वल को इक्वल लॉ एप्लीकेबल करवाएंगे, हमने कहा हम इक्वल को इक्वल लॉ एप्लीकेबल करवाएंगे, है ना जी, इक्वल को इक्वल लॉ एप्लीकेबल कराएंगे। बात समझ रहे हैं? तो ये हमने अमेरिका से लिया था, पता है, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ हमने कहां से लिया था? अमेरिका के Constitution से लिया था। एक्चुअली हमने ये अमेरिका से हमने लिया था। तो आपको क्या याद रखना है, आर्टिकल 14 जो है क्या बात करता है? आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 कहता है state shall not deny, state shall not deny to any person State shall not deny to any person. क्या डिनाई नहीं करेंगे? क्या डिनाई नहीं करेंगे जल्दी बताओ। Equality before law, equality before law, और दूसरा equal protection, equal protection of law, equality before law और equal protection of law within the territory of India, within the territory of, within the territory of India. तो ये है आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 कहता है state shall not deny to any person, सरकार किसी पर्सन को मना नहीं करेगी। क्या? इक्वालिटी बिफोर लॉ भी मना नहीं करेगी और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ भी मना नहीं करेगी इंडिया की टेरिटरी में। कहां पे बेटा? इंडिया की टेरिटरी में। कहां पे बच्चा? इंडिया की टेरिटरी में। इक्वालिटी बिफोर लॉ मतलब क्या है कि नहीं देंगे। क्या नहीं देंगे? किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे। और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ मतलब क्या है? इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ मतलब है इक्वल को इक्वल मानेंगे, equal shall be treated equally. ये हमने लिया था equality before law English common law से, और ये हमने लिया था अमेरिका से। इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ हमने कहां से लिया था? अमेरिका से लिया था। This is simply article 14 everyone. अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, आप बताना क्लासिफिकेशन है कि डिस्क्रिमिनेशन है। ठीक है, चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं। महाराष्ट्र में दारू बंद है, सॉरी महाराष्ट्र कहता हूं, गुजरात में दारू बंद है, महाराष्ट्र में चालू है। गुजरात में दारू बंद है, महाराष्ट्र में चालू है। दिस इज अ डिस्क्रिमिनेशन और classification. This is a discrimination और क्लासिफिकेशन। This is a classification. ये क्लासिफिकेशन का केस है दोस्त। ज्योग्राफिकल वाइज भी क्लासिफिकेशन हो सकता है, एक एरिया के लिए लॉ अलग, दूसरे एरिया के लिए लॉ अलग। ज्योग्राफिकल वाइज भी क्लासिफिकेशन हो सकता है, ठीक है, ज्योग्राफिकल वाइज भी क्लासिफिकेशन हो सकता है। चलो दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं, ठीक है, मुझे बताना, मुझे बताना, मुझे बताना, शादी के लिए लॉ अलग है, शादी करने के लिए कानून अलग है, शादी करने के लिए कानून अलग है, है ना जी, अलग है ना, सीधी सी बात है। शादी करना है अगर आपको तो कानून अलग है, है ना। और शादी के लिए जो, अ, कानून है वो हिंदू के लिए अलग है, मुस्लिम के लिए अलग है। हिंदू के लिए शादी के लॉ अलग है, मुस्लिम के लिए शादी के लॉ अलग है। ये क्लासिफिकेशन है कि डिस्क्रिमिनेशन है, जल्दी बताइए। हिंदू के लिए शादी के लॉ अलग है, मुस्लिम के लिए शादी के लॉ अलग है। आपको पता है मुस्लिम में 3 शादी कर सकते हैं, वाह भाई वाह। और हमारे बेचारा हिंदुओं में क्या होता है, एक ही शादी करो। हम किसको मानते हैं? मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम को मानते हैं हम लोग, है ना। राम जी ने एक शादी की थी ना सीता माता से सिर्फ, तो हम मानते हैं एक ही शादी करना चाहिए। और मोमेडियन में बढ़िया चलता है, एक नंबर, तीन नंबर अपने यहाँ पे होता है, तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, और यहाँ पे काम ही वहीं से शुरू होता है। तीन शादी करते हैं भाई, मतलब करते हैं मतलब कर सकते हैं। अभी ट्रिपल तलाक पहले था, चलो अभी खत्म हो गया ट्रिपल तलाक, तो पहले तो आसान था, रिश्ता तोड़ना है मुस्लिम में तो तलाक तलाक तलाक। आज खाना अच्छा नहीं बनाई बीवी ने, तलाक तलाक तलाक, खत्म खत्म, गुड बाय टाटा गया। पत्नी बोली मेरे को, मेरे को घुमाने लेके जाओ, पत्नी बोला, पति बोला नहीं लेके जाऊँगा, पत्नी बोली लेके जाओ, पति बोला नहीं लेके जाऊँगा, पत्नी बोली तलाक, पति बोला नहीं लेके जाऊँगा, फिर बोली तलाक, ले चाहता हूँ बेबी जहाँ चलना है बेबी बताओ। तो <laughs> पहले ऐसा था तीन बार तलाक बोल दो, अभी चलो ये लॉ अबॉलिश हो गया है। एनीवे ये लॉ जो है, ठीक है, ये लॉ जो है हमारे देश में भी अबॉलिश हो गया है, बट यस अभी तो मुस्लिम के लिए भी लॉ बन गया है सिंगल मैरिज का। नहीं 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 नहीं, मैरिज तो तीन कर सकते हैं वो लोग, उनके लिए ट्रिपल तलाक गया है, लेकिन मैरिज के लिए तो अभी भी अलाउड है ना, तीन तो कर ही सकते हैं। चलिए ओके, तो स्टेट जो है भैया याद रखना किसी व्यक्ति को डिनाई नहीं करेगा इक्वालिटी बिफोर लॉ और equal protection of law within the territory of India, ठीक है, within the territory of India. Very simple है, वेरी इजी। चलिए बॉस, यार मुझे कमेंट्स क्यों नहीं आ रहे आप लोगों के? रेणुका कह रही है मतलब एक साथ तीन, हाँ जी ऑब्वियसली एक साथ तीन। अब हिंदू में भी एक कर सकते हो, फिर एक से डिवोर्स लेके दूसरी करो, फिर दूसरी से डिवोर्स लेके तीसरी करो, अब हिंदू में इस तरीके से कर सकते हो। चलिए तो ये आर्टिकल 14 है। अच्छा पर्सन मतलब क्या होता है? तो पर्सन में सब आ जाते हैं, सिटीजन, फॉरेनर, कंपनियाँ सब आ जाती है। पर्सन एक बहुत वाइडर टर्म है। आर्टिकल 14 में क्या लिखा है? State shall not deny to any person, state मना नहीं करेगी किसी पर्सन को, और पर्सन में सब आ जाते हैं, पर्सन में सब आ जाते हैं, सब आ जाते हैं पर्सन में, चाहे फिर वो you know citizen हो, चाहे फॉरेनर हो, फिर कंपनियाँ हो, सब आ जाती है पर्सन में। तो किसी सिटीजन के साथ, किसी फॉरेनर के साथ, किसी कंपनी के साथ सरकार क्या मना नहीं करेगी, जल्दी बताओ। इक्वालिटी बिफोर लॉ और equal protection of law within the territory of India, Bharat देश की टेरिटरी में, ठीक है ना। तो इक्वालिटी बिफोर लॉ मना किया जाएगा ना इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। चलो अब कुछ क्वेश्चन पूछूँगा, फटाफट आंसर देना, फटाफट, ठीक है, दोगे क्या? चलिए, equality before law positive way में बात करता है कि नेगेटिव वे में, जल्दी बताओ। Equality before law positive way में बात करता है कि नेगेटिव वे में? सारे कह रहे हैं पॉजिटिव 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 पॉजिटिव, दो चपेट पड़ेंगे बेटा। Equality before law negative way में बात करता है, नहीं देंगे, नहीं देंगे, नहीं देंगे कहता है, नहीं देंगे, नेगेटिव वे में बात करता है, नहीं देंगे किसी को स्पेशल प्रिविलेज, नेगेटिव वे में बात करता है यार। बताया भी मैंने आप लोगों को, नहीं सुनना ही नहीं है ना, सुनना ही नहीं है। ये नेगेटिव वे में बात करता है, absence of any special privilege, कहता है नहीं देंगे बाबू मोसाए, नहीं देंगे। चलिए ओके, दूसरा question, equal protection of law positive way में बात करता है कि negative? Equal protection of law, equal protection of law किसमें बात करता है, पॉजिटिव कि नेगेटिव, जल्दी बताओ। Equal protection of law, तो ये पॉजिटिव वे में बात करता है, ये कहता है इक्वल को इक्वल देंगे, ये कहता है इक्वल को इक्वल देंगे, है ना, सारे इक्वल के लिए इक्वल लॉ रहेगा, कहता है जितने भी हमारे देश में इक्वल है ना, इक्वल्स को इक्वल लॉ एप्लीकेबल कराएँगे। सो ये है भैया प्यारा सा हमारा आर्टिकल 14। इसमें मैंने बताया ना, पर्सन में सिर्फ सिटीजन नहीं आते, कंपनियाँ, फॉरेनर सब आ जाते हैं, सब आ जाते हैं, कंपनियाँ हो, फॉरेनर हो, सब आर्टिकल 14 में आ जाते हैं सबके सब। मतलब आप फॉरेनर के साथ भी, मतलब सारे फॉरेनर से क्लास रहेगी तो उनके लिए क्लासिफिकेशन आप कर सकते हो, लेकिन डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। क्लास वाइज आप बट क्लासेस वाइज कर सकते हो, जैसे फॉरेनर्स के लिए लॉ अलग, सिटीजन के लिए लॉ अलग। आप ऐसा भी कर सकते हो, सीए के लिए लॉ अलग, cs के लिए लॉ अलग, कंप्यूटर के लिए लॉ अलग, टीवी के लिए लॉ अलग। This is classification. Classification allowed है, लेकिन एक ही क्लास में बंटवारा करो वो अलाउड नहीं है। मतलब इक्वल को इक्वल मानना है, फिर ऐसा नहीं कि इक्वल को फिर आप अनइक्वल मान रहे हो, ठीक है। इक्वल को कैसा मानना है जी? इक्वल मानना है। चलिए ओके, वेरी गुड। ये देखो एमआर आ गए, व्हाट्सअप, व्हाट्सअप चैट भेज रहे हैं ये, WhatsApp chat group, company secretary, और कई बच्चे लोग उसमें शामिल हो रहे हैं, धनाधन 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 शामिल हो रहे हैं, धनाधन। बहुत बढ़िया बेटे, मौज कर दी। चलिए श्रुति चौरसिया कहती है सर बस बहुत हो गया, बड़ा कम स्टेमिना है जी श्रुति जी आपका, अभी तो बस दो बूंद पड़ा है और आप कहते हो बस हो गया। चलिए तो आर्टिकल 14 इज वेरी सिंपल। अच्छा मैं फिर से बता रहा हूं, अभी कुछ लोग थे नहीं स्टार्टिंग में, कल रात को ऐसा अनाउंसमेंट है जो आज तक कभी नहीं हुआ होगा इतिहास में, इतिहास में आज तक कभी ना ऐसा अनाउंसमेंट नहीं होगा। ऐसा अनाउंसमेंट है कल, तीन बड़े सरप्राइज हैं आप लोगों के लिए कल रात को, तीन तीन बड़े सरप्राइज हैं। मतलब ऐसी बात है ना कल कि मतलब समझो कि भाई कल का दिन तुम भैया दीवार पे लिख के रख दो, लिख के रख दो कल का दिन। इतना जोरदार अनाउंसमेंट है तुम लोगों के लिए, इतना जोरदार, मतलब तुमने कभी ना सोचा होगा ऐसा अनाउंसमेंट है, ना तुम सोच पाओगे, तुम गेस भी कर लो तो भी नहीं कर पाओगे, ऐसा अनाउंसमेंट है कल। मतलब तुम्हारे, तुम्हारे को तीन तीन फायदे मिलने वाले हैं, तीन तीन फायदे, ट्रिपल धमाका, ट्रिपल धमाका होने वाला है कल, ट्रिपल धमाका होने वाला है। टाइमिंग मोस्टली 8 या 9 बजे होगा, वो आपको बैनर आपके सारे व्हाट्सएप ग्रुप तक मिल जाएगा, मेरी इंस्टा स्टोरी पे भी मैं शेयर कर दूँगा उसको, सो आपको वहाँ से दिख जाएगा। बट भाई ऐसा अनाउंसमेंट है ना, मैं कह दे रहा हूँ आपको, मैं कह दे रहा हूँ कि बस। प्रेक्षा कहती है बोलो ना प्लीज क्या अनाउंसमेंट है, मेरे यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है, जब मैं कह रहा हूँ कि कल अनाउंसमेंट है, मैं आज क्यों बताऊँगा, हैं, मैं आज क्यों बताऊँगा बताओ, ऑब्वियसली कल ही बताऊँगा ना मैं। चलो सारे आर्टिकल लर्न करने के, हाँ जी सारे आर्टिकल लर्न करने हैं, बिल्कुल लर्न करने हैं। चलो ओके, अभी ध्यान देना सब लोग।
सर जूम के लेक्चर्स यूट्यूब पर अपलोड कर दीजिए ना, होते हैं जूम के लेक्चर्स यूट्यूब पे अपलोड होते हैं दीक्षा जी, आप देखते नहीं हो। चलो ये क्या था, आर्टिकल 14 था, जल्दी से बताओ आर्टिकल 14 क्या कहता था? State shall not deny to any person, सरकार किसी को मना नहीं करेगी हमारे देश में दो चीज, इक्वालिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, है ना, कि भैया किसी भी इंसान को, यू नो, किसी भी इंसान को हम स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, इक्वालिटी बिफोर लॉ कहता है और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ कहता है, इक्वल को इक्वल मानेंगे, ठीक है। अब आता है आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 ज्यादा नहीं, दो सेक्शन पढ़ाऊंगा, ठीक है, दो सेक्शन, दो सेक्शन कहता हूं, दो आर्टिकल पढ़ाऊंगा प्यारे से, मजा आएगा। आ जाओ, आ जाओ जी, जल्दी आ जाओ, मज्जा नहीं लाइफ करते हैं, मज्जा नहीं लाइफ, आ जाओ, मज्जा नहीं लाइफ। आर्टिकल 15 सब आर्टिकल 1 कहता है सरकार डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी किसी सिटीजन के साथ। आर्टिकल 15 सब आर्टिकल 1 कहता है, 15 आर्टिकल है, कहता है सरकार, आर्टिकल 15 पे मूवी भी बनी है, पता है किसने देखा आर्टिकल 15 मूवी देखी है किसी ने आर्टिकल 15? इस पे मूवी भी बनी हुई है आर्टिकल 15 पे, पढ़ा है, देखा है, मतलब आयुष्मान खुराना की, वेरी गुड, चलिए ओके, देखा है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो भी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। ध्यान दो, स्टेट किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी, भेदभाव नहीं करेगी सरकार किसी सिटीजन के साथ ऑन द ग्राउंड ऑफ, कौन से कारण से, रिलीजन। रिलीजन मतलब हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है भाई भाई, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के बेसिस में सरकार किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी, ना जी ना, नहीं करेगी। रेस, गोरा काला, गोरे और काले के बेसिस में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। वैसे हमारे देश में कम है, गोरे काले में नहीं होता हमारे देश में, यूएस में होता है। अ, जहां फॉरेन कंट्रीज में जहां गोरे अंग्रेज ज्यादा है ना, वो कालों के साथ करते हैं। अपने देश में है ही काले, काले भी नहीं सांवले, अपने यहाँ पे सारे सांवले होते हैं मोस्टली, है ना, मोस्टली आप देखोगे तो 80% क्राउड आपको सांवला मिलेगा, 10% एकदम काले, 10% एकदम गोरे, है ना। तो अपने यहाँ पे 80% क्राउड जो है वो सांवला है, तो अपने यहाँ पे होता ही नहीं है, है ना। सो सरकार किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी on the base of religion, Hindu Muslim Sikh ईसाई के बेसिस पे नहीं होगा। रेस, गोरा काला नहीं होगा डिस्क्रिमिनेशन। कास्ट, कास्ट मतलब आप मारवाड़ी हो, गुजराती हो, सिंधी हो, पंजाबी हो, बंगाली हो, मराठी हो, महाराष्ट्रियन हो, मराठा हो, पवार हो, क्रिश्चियन हो, मुस्लिम हो, है ना, आप लोअर कास्ट से हो, किसी के भी साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, किसी के भी साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है। यहां पे बहुत अच्छी अच्छी बात की है उन्होंने, यहां पे बहुत अच्छी अच्छी बात की है उन्होंने, किसी भी कास्ट के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। अभी आगे तुमको बताऊंगा ना, एस सी एस टी को आगे 15(4 जो है ना, जब कल पढ़ाऊंगा, 15(4 कहता है S C S T socially educationally backward class, इनको हम स्पेशल प्रिविलेज देंगे, इनके लिए हम रिजर्वेशन लाएंगे। संविधान में नहीं लिखा हुआ है। यहां पे कहता है सारी कास्ट एक बराबर, सारी कास्ट एक बराबर कहता है, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। फिर संविधान ही बाद में कहता है कि S C S T socially educationally backward class, इनको हम स्पेशल प्रिविलेज देंगे।
बहुत बढ़िया संविधान जी, अच्छा घुमाते हो बेचारे हम गरीबों को। चलिए तो नाउ ध्यान देना, क्योंकि एक्चुअली हमारा अप्रोच है इक्वल लाना ना कि इक्वल देना, इक्वल लाना ना कि इक्वल देना। Reservation is always a debatable topic. Reservation एक बहुत डिबेटेबल टॉपिक है, है ना। कई लोग, कई लोग मानते हैं इसको अच्छा है, कई लोग मानते हैं इसको गंदा है। आप अगर मेरा ओपिनियन लोगे तो रिजर्वेशन होना चाहिए, लेकिन पैसों से होना चाहिए। लाइक किसी की 2 लाख से कम इनकम है उनके लिए रिजर्वेशन रखो। कास्टिज्म नहीं होना चाहिए कि एस सी एस टी कोई रिजर्वेशन होगा। अरे यार ऐसे भी एस सी एस टी हैं जिनके पास करोड़ों रुपए हैं, करोड़ों रुपए, उनको क्या जरूरत है रिजर्वेशन की, फिर भी मिलता है। तो रिजर्वेशन होना चाहिए, तभी लोग इक्वल आ पाएंगे, नहीं तो रईस रईस होगा, गरीब गरीब होगा। रिजर्वेशन अच्छी चीज है, लेकिन उसका एप्लीकेशन हमारे देश में गलत है। हमारे देश में उसको कास्ट वाइज कर दिया है, कास्ट वाइज ना होके वो मॉनेटरी वाइज होना था कि जिनकी 2 लाख से कम इनकम है उनके लिए रिजर्वेशन हो, या इस प्रकार से कुछ होता तो ज्यादा बेहतर होता, बट क्या ही कर सकते हैं। चलिए सरकार कहती है, सरकार कहती है दोस्तों ध्यान देना, सरकार कहती है कि किसी भी, किसी भी कास्ट के साथ हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे। बहुत बढ़िया। सेक्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। सेक्स मतलब आले चले तुम्हें ओयो के शहर, वो वाला नहीं है बे। सेक्स मतलब मेल और फीमेल, मेल और फीमेल के बेसिस में भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। जेंडर एग्जैक्टली, मेल और फीमेल के बेसिस में भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, मेल और फीमेल के बेसिस में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। और लास्ट स्टेप प्लेस ऑफ बर्थ, कहां पैदा हुए हो तुम, कहां पैदा हुए हो, बालाघाट में हो, महाराष्ट्र में हुए हो, गुजरात में हुए हो, मध्य प्रदेश में हुए हो, ओडिशा में हुए हो, कर्नाटक में हुए हो, कहां हुए हो पैदा, फर्क नहीं पड़ता। हमारे देश में 15 सब आर्टिकल 1 कहता है स्टेट किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। कहता है स्टेट किसी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। स्टेट किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगी on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, गोरा, काला, कोई भी जाति हो, कोई भी सेक्स हो, है ना, मेल फीमेल या अदर, आपका जन्म कहीं पे भी आप पैदा हुए हो, इससे आपको सरकार डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी, भेदभाव नहीं करेगी। इस 15 सब आर्टिकल 1 कहता है। सर पहला बंदा देखा आप जैसा जो सब बात खुल के बता देते हो, तो बंद करके बताऊं सारी बातें, कैसे बताऊं? खुल के बता देते हो, अच्छा हुआ तूने ये नहीं बोला खोल के बता देते हो, गंदे लोग। चलिए ओके, ध्यान देना एवरीवन। सो एकदम सिंपल है, एकदम आसान है, तो ये याद रखना एवरीवन। सो एकदम सिंपल है भाई साहब कि सारे सिटीजन जो है हमारे देश में उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। 15 सब आर्टिकल 1 कहता है, क्या ये 15 सब आर्टिकल 1 कहता है। अर्नव कह रहा है रेस बता दो, रेस मतलब गोरा काला रे, गोरा काला अर्नव, तू गोरा है कि काला है, जो भी है, तेरे साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है, तेरे साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, ठीक है। चलिए ओके, चलिए जी ओके भाई। <clears throat> चलिए नेक्स्ट है गाइस आर्टिकल 15 सब आर्टिकल 2, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है आर्टिकल 15 सब आर्टिकल 2। ये किस ढीठ, किसी गधे इंसान ने मैसेज किया है, सर मैं काला हूँ पर मेरा गोरा है दिल, डैश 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 करके दिल। शर्म आ रही है, शर्म आ रही है। ओ भैंस की आँख, मानसी करके लड़की है ये तो, तो मैं काला हूँ क्यों लिखा आपने, काली हूँ लिखना चाहिए। शर्म आ रही है सर से बताओ। मैं, प-, पहले के जमाने में हम होते थे जो सर को हाय बोलने से डर लगता था, एकदम शांत। और आजकल के बच्चे, मैं काला हूँ पर मेरा गोरा है दिल, सर को टेक्स्ट मैसेज कर रहे हैं। कलयुग है भाई, कलयुग, कलयुग है। तुम्हें ना मैं उंगली पकड़ने देता हूँ ना, मैंने बच्चों को उंगली पकड़ने दी है, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया है, कल जाके पूरा शरीर पकड़ लेंगे मेरा। सुधर जाओ बे। चलो ओके, अभी ध्यान देना। चलिए जी ओके, मूविंग ऑन एवरीवन, आ जाओ। नेक्स्ट है, चलिए ओके, चलिए ओके, नाउ ध्यान देंगे एवरीवन, आ जाइए। नाउ ध्यान देना दोस्त, नाउ ध्यान देना, लास्ट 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 आर्टिकल आज का, पक्का लास्ट लास्ट आज का। अगर इसके आगे मैंने पढ़ा दिया ना आज, तो यही मैं मोक्ष की प्राप्ति कर लूँगा, ठीक है ओके। चलिए इस, ये लास्ट आर्टिकल होगा। अभी ध्यान देंगे एवरीवन, लास्ट आर्टिकल है, सरकार किसी भी सिटीजन को नहीं रोकेगी, किसी भी सिटीजन को डिसेबल रेस्ट्रिक्ट कंडीशन मतलब नहीं रोकेगी, किसी भी सिटीजन को नहीं रोकेगी किसी भी शॉप में जाने से। आप किसी भी शॉप में जाओ, किसी मेडिकल शॉप में जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो पता है मेरे चाचा थे ना, चाचा, जब चाचा की नई नई शादी हुई थी, मेरे को कागज में लिख के देते थे कुछ, तो मैं तब सिक्स्थ में था, और कहते थे मेडिकल शॉप से दवाई ला दे। साला जब मैं एट्थ में आया तो मेरे को पता चला, वाह चाचा वाह, बच्चों से बड़े अच्छे काम करा रहे हो आप, हैं। तो मतलब किसी भी, किसी को भी रोका नहीं जाएगा, चाहे बच्चे हो चाहे कोई भी हो, किसी को भी ध्यान देना एवरीवन, ध्यान देना, ठीक है, किसी को भी रोका नहीं जाएगा, ठीक है, किसी भी शॉप में जाने से, किसी भी, किसी भी व्यक्ति को रोका नहीं जाएगा किसी भी शॉप में जाने से, किसी भी शॉप में जाने से रोका नहीं जाएगा किसी भी व्यक्ति को, याद रखना, किसी भी, किसी भी सिटीजन को रोका नहीं जाएगा किसी भी शॉप में जाने से, पब्लिक रेस्टोरेंट में जाने से। आप रेस्टोरेंट में जाओ, मस्त ने खाओ, एक नंबर पियो, ऐश करो, किसी भी पब्लिक रेस्टोरेंट में जाओ, होटल में जाओ, ओयो में जाओ, आले चले तुम्हें ओयो के शहर में, इस धरती पे दुनिया हमें प्यार न करने देगी। वाह भाई वाह, है ना, एक नंबर गाना है। तो आप किसी होटल में जाना चाहते हो, किसी रेस्टोरेंट में जाना चाहते हो, किसी शॉप में जाना चाहते हो, किसी पब्लिक एंटरटेनमेंट प्लेस में जाना चाहते हो, जैसे कि amusement park, water park, theatre, malls जा सकते हो। किसी भी सिटीजन को रोका नहीं जाएगा, किसी भी सिटीजन को रोका नहीं जाएगा, किसी भी सिटीजन को रोका नहीं जाएगा, कोई भी जा सकता है। ऐसा नहीं है कि भाई कोई जो गटर साफ करता है आदमी तो वो मूवी नहीं देख सकता, जाके देख सकता है। हमारे देश में नहीं रोक सकते किसी भी शॉप में जाने से, पब्लिक रेस्टोरेंट में जाने से, होटल में जाने से, पब्लिक एंटरटेनमेंट प्लेस में जाने से किसी को रोका नहीं जाएगा। उसके बाद में सरकार के द्वारा बनाया गया कोई कुआँ है, सरकार के द्वारा बनाया गया, हाँ मेरे घर का नहीं, सरकार के द्वारा बनाया गया कोई कुआँ है, वेल है, टैंक है, पानी की टंकी है, बेतिंग घाट है जहाँ पे लोग जाके नहाते हैं। बेतिंग घाट पता है तुम्हारे को क्या होता है? बेतिंग घाट, बेतिंग घाट पता है नहीं पता? ये है बेतिंग घाट, ये दिस इज बेतिंग घाट। अंकल देखो चड्डे में नहा रहे हैं, जोरदार एक नंबर। देखो अंकल जी जल अर्पण कर रहे हैं सूर्य भगवान को। This is known as bathing ghat. यहाँ पे कोई भी जाके नहा सकता है, सरकार के द्वारा बनाया गया अगर कोई बेतिंग घाट है, कोई भी जाके नहा सकता है, ठीक है, सरकार के द्वारा बनाया गया होना चाहिए, कोई भी जाके नहा सकता है भैया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बेतिंग घाट जा सकते हो, सरकार के द्वारा बनाया गया कोई पब्लिक रिजॉर्ट है वहाँ जा सकते हो, ठीक है, सरकार के द्वारा बनाया गया कोई पब्लिक रिजॉर्ट है वहाँ भी जा सकते हो, ठीक है, कोई सरकार के द्वारा बनाया गया रोड है वो भी यूज कर सकते हो, सरकार के द्वारा बनाया गया, हाँ, तो ये सब आप यूज कर सकते हो बिंदास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अनुभव शर्मा, तू मेरा नंबर बार बार क्यों लिख रहा है भाई, क्यों लिख रहा है बार बार, क्यों बार बार मेरा नंबर किस लिए भाई? अगर किसी लड़की ने दिल तोड़ा और वो डिप्रेशन में चली गई तो वो नर्वस शॉक होगा क्या? नर्वस शॉक में कुछ दिखाना सुनाना बताना पड़ता है, अगर जानबूझ के की है तो होगा, उसने कुछ अपनी बात रखी है सामने और तुम पागल बन रहे हो तो नहीं होगा। जानबूझ के करिए कि उसका इंटेंशन था कि आप शॉक में आ जाओ तो हो सकता है, अदरवाइज नहीं, अदरवाइज नहीं। चलिए ओके, अब ध्यान देंगे एवरीवन। लगता है दिल टूटा है भाई का, लगता है दिल टूटा है भाई का हमारे, किसी लड़की ने दिल तोड़ दी तो सर नर्वस शॉक हो गया। भाई देखो मुँह में आया ये सब, मत पढ़ना बेटा, लड़की का चक्कर मौत से टक्कर, मैं तो ये सिद्धांत मानता हूँ अपने जीवन में, ठीक है, समझ रहे हो, लड़की का चक्कर मौत से टक्कर। देखो भाई बता रहा हूँ मैं। <laughs> लड़कियाँ कह, लड़कियाँ कहेगी हमारी क्लास की सर हमने क्या पाप किए हैं, तो तुम्हारे लिए लड़कों का चक्कर मौत का टक्कर, मौत से टक्कर, तुम्हारे लिए उल्टा लो ना। अभी ये उम्र नहीं है ये सब करने की, शादी करने के बाद करो जो करना है, जैसे अपने अब्बड़ सर शादी हो गई, अब यार जीवन जी रहे ना, वो जीवन जी रहे, अब शादी हो गई तो सुबह दिन भर लेक्चर में मजे।
चलो आगे नहीं बोलता। <laughs> अभी ध्यान देना एवरीवन। सो कहने का मतलब क्या है, अभी ध्यान से सुनना सारे, ठीक है, ध्यान से सुनना। तो कहने का मतलब यह है कि आर्टिकल 15 क्या कहता है, एकदम आसान है। आर्टिकल 15 क्या कहता है, एकदम आसान है। आर्टिकल 15 सब आर्टिकल 1 सबसे पहले कहता है कि किसी भी सिटीजन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। ये 15 सब आर्टिकल 1 कहता है। 15 सब आर्टिकल 2 कहता है किसी सिटीजन को रोका नहीं जाएगा किसी शॉप में जाने से, पब्लिक रेस्टोरेंट में जाने से, होटल में जाने से, पब्लिक एंटरटेनमेंट प्लेस में जाने से, किसी कुएं में जाने से, पब्लिक टंकी, बेथिंग घाट, पब्लिक रिजॉर्ट, रोड है सरकार के द्वारा बनाए गए, तो ये सब में आपको यूज करने से रोका नहीं जाएगा, है ना, ये सब में रोका नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए अभी के लिए यहाँ पे डन करते हैं, बाकी बातें कल करते हैं, बाकी बातें कल करते हैं। यस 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 यस, अरे ठीक है भाई, ये तो देखो 7 बजे नहीं है अभी, बस सर 7 बज गए सर, और ना पढ़ा देना गंदे लोगों। कल अभी मैं तुम्हारे को ना बता रहा हूँ, अनाउंसमेंट होगा ना, फिर तुम्हारे को मजा आएगा। कल अनाउंसमेंट में आओ तुम, मजा करते हैं अपन। चलिए ओके, तो आज के लिए डन करते हैं। यस, अभी अब्बर सर का लेक्चर है, so we have to end this lecture now. चलो एक दो लाइन आप लोग के लिए सुनाऊं, प्यारी सी प्यारी सी लाइन सुनाऊं आपको, दो लाइन सुनाता हूँ प्यारी सी, फिर आज का यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है, ओके <clears throat> डन। चलो एक दो लाइन सुनाता हूं आप लोगों को, फिर आज के लिए done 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 done. चलिए ओके सुनिए। हम्म, ख्वाब है तू, नींद हूं मैं, दोनों मिले रात बने, रोज यही मांगू दुआ, तेरी मेरी बात बने, बात बने। मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी, मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी, मुझे खुद से जोड़ दे तो मेरे यार बात बन जानी। रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी, मैं रंग शरबतों का, तू मीठे घाट का पानी, मुझे खुद में घोल दे तो मेरे यार बात बन जानी। चलिए ओके एवरीवन, दो लाइन सुनानी थी आपको प्यारी सी, आगे की बाकी बातें कल करते हैं। Bye bye, tata, take care, love you, miss you, tata bye. Song यार आप लोग का ना अभी मैं फिर बाद में करेंगे सेशन, अभी के लिए डन करते हैं। कल बेहतरीन अनाउंसमेंट है दोस्तों, इतना प्यारा अनाउंसमेंट है कि बस तुम दांत मजा आ जाएगा। और अभी अब्बर सर का लेक्चर है, अभी अब्बर सर का लेक्चर है, सब लोग को देखने का है भाई, भगवान है वो इको के और कंपनी लॉ के साक्षात भैया आने वाले हैं दर्शन देने कुछ ही देर में, ठीक है, सबको आना ही है, ठीक है। चलो love you guys, bye bye guys, take care guys, will miss you everyone and take care everyone. Uh, yes, uh, announcement का टाइमिंग आपको आ जाएगा, don't worry for that. Bye bye, will miss you all यारो, थोड़ा हमें भी याद कर लिया करो यार, ठीक है। चलिए bye, take care, bye bye, bye everyone, love you all, bye.